हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है। तो railway की तरफ से एक बड़ी अपडेट आई है। जी हां फ्रेंड्स, एनटीपीसी Revised Result आना तय हो चुका है। देखिए, कल ही 7 मार्च को रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव जी का और कमेटी की मीटिंग हुई, जिसमें बड़ी अपडेट निकल के सामने आई। देखिए, ऑफिशियल फैसला आपके रिवाइज्ड रिजल्ट पे आ चुका है। तो आइए पूरी अपडेट को देखते हैं और जानेंगे कि आखिर ऑफिशियल नोटिस कब तक आ जाएंगे। इसी वीडियो में बात करेंगे rrc group D के सीबीटी टू के बारे में। तो चलिए पूरी अपडेट को देखते हैं। इससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं, जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। दोस्तों देखिए, आज के हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में पूरी खबर पब्लिश की गई है। देखिए, रेलवे रिक्त पदों से 20 गुना अधिक उम्मीदवारों को परीक्षा का मौका देगा। देखिए फैसला, नई दिल्ली रेल मंत्रालय खाली गैर तकनीकी लोकप्रिय श्रेणियों यानी कि एनटीपीसी की अपेक्षा 20 गुना अधिक उम्मीदवारों को परीक्षा में बैठने का मौका देगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव की अध्यक्षता में सोमवार को आयोजित बैठक में इस पर आम सहमति बन गई है। यानी कल ही सोमवार को दोस्तों 7 मार्च को मीटिंग हुई थी, जिसमें रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने अध्यक्षता की थी और इसमें यही फैसला लिया गया कि यहाँ पे 20 गुना छात्र का सिलेक्शन किया जाएगा, इसी के तर्ज पर रिजल्ट जारी किए जाएंगे। देखिए यहाँ पे रेलवे जल्द इस बाबत अधिसूचना जारी कर देगा और जल्द ही दोस्तों इसके रिगार्डिंग नोटिस आ जाएगी rrb की वेबसाइट पे। विदित हो कि जनवरी में बिहार, झारखंड और यूपी में आंदोलन करने वाले अधिकांश अभ्यर्थियों की यही प्रमुख मांग रही है। रेल मंत्रालय के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया कि एनटीपीसी भर्ती प्रक्रिया को लेकर 3 लाख सुझाव मिले थे। इसमें से 2.18 लाख रेलवे की वेबसाइट पर सुझाव भेजे गए, जबकि ईमेल पे चौंसठ हजार व तेरह सौ अस्सी उम्मीदवारों ने रेलवे भर्ती बोर्ड rrb कार्यालय में व्यक्तिगत जाकर अपने सुझाव सौंपे हैं। उन्होंने बताया कि बड़े पैमाने पर अभ्यर्थियों ने रिक्त पदों की अपेक्षा 20 गुना अधिक उम्मीदवार, उम्मीदवारों को परीक्षा में बैठने का मौका देने की मांग की है। और जैसा कि मैक्सिमम छात्रों की यही मांग थी कि रिजल्ट में 20 गुना यूनिक कैंडिडेट का सिलेक्शन होना चाहिए, 7 लाख डिस्टिंक्ट रोल नंबर का सिलेक्शन होने चाहिए, ना कि रिपीटेड रोल नंबर के। देखिए आगे मांग की है, इसको ध्यान में रखते हुए रेलवे मंत्री ने रिक्त पदों की अपेक्षा 20 गुना अधिक उम्मीदवारों, अ, को मौका देने का निर्णय लिया है। हालांकि इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है, क्योंकि फ्रेंड्स ये मीटिंग चली थी तो ऑफिशियल नोटिस इसके रिगार्डिंग नहीं आई है, लेकिन ये फैसला ले लिया गया है। देखिए, अ, रेलवे बोर्ड इस हफ्ते अधिसूचना जारी कर सकता है और यह भी बोलेगा फ्रेंड्स कि इस हफ्ते यानी इसी वीक ज्यादा चांस है कि नोटिस आपकी आ जाएगी rrb के वेबसाइट पे। विदित हो कि रेल मंत्री ने इस मसले को, अ, सुलझाने के लिए 5 सदस्यों की हाई पावर कमेटी का गठन किया था। कमेटी की रिपोर्ट मिलने के बाद सोमवार को बैठक में उक्त फैसला ले लिया गया है। देखिए तैयारी, रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव की अध्यक्षता में आम सहमति बनी, यानी सहमति बन चुकी है इस विषय पे। रेलवे जल्द ही इस बाबत अधिसूचना जारी कर देगा। तो बड़ी अपडेट आई है छात्रों के लिए। देखिए फ्रेंड्स, आगे यहाँ पे मेंशन है साढ़े चार लाख के बजाय अब सात लाख उम्मीदवार, पैंतीस हजार एनटीपीसी पदों पर भर्ती के लिए कंप्यूटर आधारित परीक्षा लेवल वन की परीक्षा में पास होने वाले उम्मीदवारों की संख्या साढ़े चार लाख के आसपास रही। यानी दोस्तों तीन लाख ऑफिशियल डेटा की बात करें तो तीन लाख चौरासी हजार के आसपास ही सिलेक्शन किए गए थे। इसका कारण यह रहा कि रेलवे के चयनित उम्मीदवारों के रोल नंबर जारी किए गए थे। उम्मीदवारों की मांग थी कि रेलवे रोल नंबर के बजाय उम्मीदवारों का चयन करे, जो कि रिपीटेड रोल नंबर थे, इसके कारण सात लाख का सिलेक्शन नहीं हो पाया था। एनटीपीसी परीक्षा लेवल टू में रोल नंबर के बजाय चयनित उम्मीदवारों की सूची जारी की जाए, तभी यह रिक्त पदों की अपेक्षा बीस गुना संख्या यानी कि सात लाख उम्मीदवारों को मौका मिल सकेगा। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ दिन पहले ही अश्विनी वैष्णव की तरफ से ऑफिशियल ट्वीट के माध्यम से भी जानकारी दी गई थी कि जितने भी यहाँ पे कमेटी के तरफ से सुझाव दिए गए हैं, जिन जिन विषय पे सुझाव दिए गए हैं और लगभग तीन लाख प्लस यहाँ पे रिकमेंडेशन आए थे, तो उन सभी पे जल्द से जल्द rrb यहाँ पे नोटिस जारी कर देगी और जिस जिस विषय पे जो जो यहाँ पे समाधान हो सकता है वो समाधान यहाँ पे नोटिस के तौर पे जारी कर दिया जाएगा। वही rrc group D में सीबीटी टू की बात करें तो सीबीटी टू हटने के भी चांसेस मैक्सिमम है, क्योंकि फ्रेंड्स इसके ऊपर भी मैक्सिमम छात्रों ने यहाँ पे ग्रीवेंस डाला था, अपनी मांगे रखी थी और हाई पावर कमेटी के समक्ष भी इस बात को रखे थे कि अगर सीबीटी टू होते हैं तो जो ऑलरेडी यहाँ पे इतना तीन साल का विलंब हो चुका है, भर्ती प्रक्रिया में लेट हो चुका है और भी बहुत ज्यादा अनएक्सपेक्टेड डिले हो जाएगा भर्ती की प्रक्रिया में, तो इसलिए ऐसे समय पर सीबीटी टू का प्रावधान नहीं होने चाहिए। और देखिए इसका इंडिकेशन रेलवे मंत्री अश्विनी वैष्णव जी ने भी कई प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिया था कि कोई बहुत बड़े लेवल का एग्जाम नहीं है, Group D का ही एग्जाम है, तो इसका समाधान हम लोग जरूर करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स सीबीटी टू भी हटने के चांसेस है और बाकी जितने विषय पे आप लोगों ने अपनी मांगे रखी थी, जो भी ग्रीवेंसेस डाला था, ईडब्ल्यूएस वाला मुद्दा था, इसके बाद लैंग्वेज प्रॉब्लम वाला मुद्दा था, एग्जाम कैलेंडर वाला मुद्दा था, इसके बाद मेडिकल स्टैंडर्ड बढ़ाया गया था उसका मुद्दा था, तो उन सब विषयों पे भी देखिए कि क्या-क्या अपडेट आते हैं जब नोटिस आएंगी। तो फ्रेंड्स जैसे ही नोटिस आती है, कोई ऑफिशियल अपडेट आती है, जरूर आपको इन्फॉर्म करूंगा। तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा जरूर आप लोग शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।